हेलो गाइस, कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं iphone 13 mobile के बारे में, लेटेस्ट न्यू मोबाइल के बारे में। तो आज की वीडियो में हम जो है इसके ज़्यादा कुछ बातें नहीं करने वाले, इस मोबाइल से रिलेटेड हम बात करने वाले हैं इससे मोबाइल को लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनूप कुमार, आप देख रहे हैं anuaktechnicalshow. So guys, video start करते हैं। यार अभी क्या है कि अगर हमारा फ्रेंड सर्कल है और अगर उस फ्रेंड सर्कल में हम जो है अकेले हैं जिनके पास जो है या फिर इलेवन प्रो या फिर ट्वेल्व या फिर अभी जो लेटेस्ट न्यू मोबाइल अभी आया है थर्टीन, iphone 13 mobile अगर हमारे पास हो हमारे फ्रेंड सर्कल में, तो मतलब कि जो पर्सनैलिटी होगी ना वो एक अलग ही होगी कि पूरे ग्रुप में आपके पास जो है मतलब कि एप्पल का मोबाइल है, iphone 13 latest new mobile. तो अभी ये चीज़ देखते हुए मतलब क्या करते हैं हम, हम यही सोचते हैं कि हमें ये मोबाइल लेना है। तो अब यहाँ पे बात करेंगे कि लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ शौक़ के तौर पे ये मोबाइल लेना चाहते हैं, आप नॉर्मल फैमिली से हो, आप स्टडी कर रहे हो या फिर आप कोई अदर काम कर रहे हो, जो भी है आप स्टडी कर रहे हो और घर वालों से या फिर दोस्तों से पैसे लेके अगर ये मोबाइल लेते हो तो आप ये मोबाइल मत लो। अगर आप कोई जॉब करते हो, आपकी इतनी ज़्यादा इनकम नहीं है तो भी आप ये मोबाइल मत लो, क्योंकि इसका प्राइस बहुत ज़्यादा है। और अगर आप जैसे तैसे करके इस प्राइस तक पहुंचते हो तो मैं आपको यही कहूँगा कि ये मोबाइल लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि अगर सिर्फ और सिर्फ पर्सनैलिटी के लिए ये मोबाइल लेना है तो आप ये मोबाइल मत लो। एक वो एक अलग बात है कि आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, मतलब कि जब चाहे ले लिया, जब चाहे बेच दिया, वो एक अलग बात है कि आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा है तो उसमें हम कुछ नहीं कह सकते। अगर आप जैसे तैसे करके ये चीज़ कर रहे हो तो आपको ये मोबाइल लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस प्रकार से जैसे तैसे करके मतलब कि एक डेढ़ लाख रुपए जो है इकट्ठे कर लेते हो सिर्फ और सिर्फ मोबाइल लेने के लिए, तो मैं आपको यही कहूँगा कि जो आपने पैसे इकट्ठे किए हैं उनको मोबाइल लेके जो है वेस्ट मत करो, उन पैसों को ऐसी जगह पे इन्वेस्ट करो ताकि आपको अच्छी रिटर्न मिल सके। जो आपने पैसे इन्वेस्ट किए हैं उनसे आपको वापस से कोई फ़ायदा हो। अगर आपने जैसे तैसे करके ये मोबाइल ले लिया, फ्रेंड सर्कल में आपने जो है अपना एक अलग ही लुक बना लिया, तो वो पैसे होंगे जो आपके वो तो ख़राब हो गए ना। अगर आपने वही पैसे अगर कोई अच्छी जगह पे इन्वेस्ट किए हैं, वेस्ट नहीं करने, इन्वेस्ट अगर आपने कहीं पर अच्छी जगह पे किए हैं तो आपको अच्छी रिटर्न आपको मिलेगी, तो आपके पास जो पैसा होगा वो ज़्यादा हो जाएगा। अगर उसी प्रकार से आप जो है पैसे इन्वेस्ट करते रहें तो मतलब कि बाद में अगर आपके पास पैसे हो जाते हैं तो आप बाद में ले सकते हो, अदरवाइज़ आप जो है पहले अगर आपके पास जैसे तैसे करके आपने इतने पैसे जो है इकट्ठे कर लिए हैं तो आप उनको जो है वेस्ट मत करो, उनको इन्वेस्ट करो ताकि आपको अच्छी रिटर्न मिल सके। और मोबाइल जो आपको बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं दस और बीस हज़ार की रेंज में, जो है दस से लेके बीस हज़ार की रेंज में आपको अच्छे अच्छे मोबाइल, बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे मोबाइल मिल जाते हैं। फाइव जी मोबाइल अभी आ रहे हैं, कितने अच्छे अच्छे मोबाइल हैं वो आप ले सकते हो, क्या दिक्कत है। सिर्फ और सिर्फ पर्सनैलिटी के लिए अगर आपको ये लेना है, अच्छी इनकम नहीं है, मेरी तरह से आप जो है नॉर्मल फैमिली से हो तो कोई ज़रूरी नहीं है। आपके पास अगर इतने पैसे हो जाते हैं तो आपको उन्हें वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें आप इन्वेस्ट करो ताकि आपको अच्छी रिटर्न मिल सके। तो अगर आपको सिर्फ और सिर्फ फ्रेंड सर्कल में पर्सनैलिटी बनाने के लिए अगर ये मोबाइल लेना है तो कोई ज़रूरी नहीं है भाई। अगर आप पैसे इकट्ठे कर लेते हो, आपके पास अच्छी खासी इनकम आ रही है, अच्छे खासे आपके पास पैसे हैं, तो फ्रेंड सर्कल में जो है वैसे ही आपकी जो है इमेज बन जाएगी। आईफोन लेने से इतनी मतलब कि कोई ज़रूरी नहीं है। इतने पैसे आप जो है इस प्रकार से अगर नॉर्मल फैमिली से हो तो मैं तो आपको यही कहूँगा कि ये मोबाइल लेना ज़रूरी नहीं है। अब एक चीज़ और है, मतलब कि जो लोग परचेज करते हैं उनके लिए आम बात है ये एक ये मोबाइल लेना, उनकी एक अलग बात है। अब यहाँ पे लोगों के बीच एक और बात चल रही है कि ये जो मोबाइल है इसके अंदर जो क्या है कि जो पहले जो ट्वेल्व आया था आईफोन ट्वेल्व, तो वो मोबाइल और ये मोबाइल सेम है, कोई चेंज वगैरह नहीं है। तो उनके बारे में मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि ऐसी बात नहीं है कि पहले जो ट्वेल्व आया वही मोबाइल है, कलर वगैरह चेंज किया, नेम वगैरह चेंज किया, वो बात नहीं है। अगर ये मोबाइल आया है तो इसके अंदर चेंज है। अगर इसका इतना प्राइस है तो कोई ना कोई रीज़न से है। पहली बात तो कोई भी चीज़ हो यार, नाम बिकता है, ठीक है, तो ये चीज़ है। तो जो ट्वेल्व है उससे और इसके बीच में जो है अलग-अलग चीज़ें हैं, बहुत सारी आपको अलग-अलग चीज़ें देखने को मिलेगी। इस वीडियो में आपको नहीं बता पाऊँगा, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो जो आपको चिपसेट है वो भी अलग देखने को मिलेगा, कैमरा क्वालिटी है वो भी अलग देखने को मिलेगी। जैसे कि अभी जो ये ट्वेल्व के बाद ये जो थर्टीन आया है, इसके अंदर आपको वीडियो के अंदर अच्छी अच्छे मोड्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। प्रेजेंटिंग सिनेमैटिक मोड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप कोई वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हो, मतलब कि बॉलीवुड के अंदर जो क्वालिटी है ना, वो आप जेब में रखे घूमोगे अगर आप ये मोबाइल लेते हो तो। मतलब ये बात जो अफवाह पहल जो अफवाहें हैं कि वो मोबाइल जो ट्वेल्व है और थर्टीन सेम मोबाइल है, तो ऐसी बात नहीं है। यहाँ पे आपको बहुत चेंज देखने को मिलेंगे, चिपसेट यहाँ पे आपको चेंज देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप कैमरा के अगर बात करोगे, वीडियो अगर रिकॉर्ड करते हो आप, मतलब कि Instagram पे शॉर्ट वीडियो वगैरह बनाते हो, कैमरा वगैरह आप परचेज करते हो, तो वो ज़रूरी नहीं है, वो लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। यहाँ पे क्वालिटी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। यहाँ पे एक और चीज़ है जो मूवी के अंदर होता है ना कि दो शख्स हैं वीडियो के अंदर, मूवी के अंदर, और जब पहले वाले बात करते हैं तो दूसरे का जो दूसरा शख्स वहाँ पे खड़ा है वो ब्लर हो जाता है, मतलब कि वो ब्लर सिस्टम फोकस जो है वो मतलब कि बहुत ज़्यादा इसके अंदर चेंजेस है, काफ़ी अमेजिंग चीज़ है।
तो यहाँ पे मैं ज़्यादा कुछ नहीं बता पाऊँगा, आपको यही बताने के लिए आया था कि आपको ये किस वजह से लेना चाहिए और किस वजह से नहीं लेना चाहिए, वो आपको डिसाइड करना है कि आपको लेना है या फिर नहीं लेना है। मैं तो आपको यही कहूँगा कि अगर आप कोई नॉर्मल फैमिली से हो तो आपके पास अगर इतने पैसे इकट्ठे हो चुके हैं तो आपको उनको जो है वेस्ट मत करो, उनको इन्वेस्ट करो ताकि आपको अच्छी रिटर्न मिल सके। और जो दूसरी बात थी कि सेम मोबाइल है, सेम मोबाइल नहीं है, अलग अलग मोबाइल है और उसके अंदर चेंजेस भी बहुत ज़्यादा हैं, आपको देखने को मिल जाएंगे। iphone 13 के अंदर आपको यहाँ पे ए फिफ्टीन का यहाँ पे आपको चिपसेट देखने को मिल जाता है। तो अगर कंपैरिजन की वीडियो बनानी है तो वो एक अलग से बना देंगे, और आज की वीडियो में आपको बस यही बताने के लिए आया था कि ये दोनों मोबाइल कि ये दोनों मोबाइल के अंदर जो है काफ़ी चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे और आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, आपको डिसाइड करना है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।